हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दुबई में लेबर का खाना कैसा मिलता है होटल से, इसके बारे में पूरा डिटेल में आपको जानकारी देने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों हम लोग होटल में खाते हैं और कंपनी बनाने के लिए तो देती है, लेकिन हम लोग क्या है कि कुछ दिन एक जगह में तो कुछ दिन दूसरे जगह में हम लोग खाते हैं, इसके लिए हम लोग होटल में खाते हैं। तो गाइस आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ, अभी खोल दिया है और एक पॉलीथीन में हमको मिला है एक मच्छी का फ्राई किया हुआ पीस और दूसरा हमको पापड़ जो है फ्राई किया हुआ पापड़ मिल गया है। तो अभी डब्बा में खोलता हूँ दोस्तों, ये क्या है ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मच्छी का करी है, सिर्फ इसके अंदर मच्छी नहीं है, सिर्फ करी ही मिलेगा आपको। गाइस ये आपको दाल फ्राई मिलेगा एक डब्बे में और एक डब्बे में मच्छी करी का जो है करी ही मिलेगा सिर्फ, दूसरा कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ पीस क्योंकि फ्राई करके दे दिया है तो आपको और दूसरा कुछ नहीं मिलेगा। अभी हम ओपन करते हैं एक पैकेट को जिसके अंदर हमारा चावल रहेगा। ये चावल हम लोगों को मिलता है डेली, इसी पैकेट में मिलता है दोस्तों, ऐसे ही पैकेट में मिलता है। और आप देख सकते हैं दोस्तों, एक चावल है और एक दाल है और एक मच्छी का जो करी है वो हमको मिलता है एक आदमी के लिए, प्लस एक मच्छी का फ्राई और एक पापड़ भी मिलता है। तो गाइस हम लोग को जो ये खाना है हम लोग को मंथली जो है 380 दिरहम में देता है और 380 दिरहम में मंथली मेस में देता है दोस्तों। तो यही हमको जो है खाना में मिलता है। और अगर शाम को हम जाएंगे तो एक नॉनवेज देगा और प्लस रोटी भी देगा और चावल भी देगा, आपको जो चाहिए वही देगा। तो दोस्तों हम लोग ऐसे ही एक ही होटल में खाते हैं, तो पूरा दोस्त लोग जितना भी कंपनी के आदमी है तो एक ही होटल में खाते हैं। तो दोस्तों हम लोग का ऐसा ही ज़िंदगी है और नीचे बैठ के खाना पड़ता है। सो गाइस खाना इतना पैसा देने के बाद भी हम लोग को इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं मिलता है, लेकिन मजबूरी का नाम यही हमारा ज़िंदगी है दोस्तों। सो गाइस आप लोग भी अगर प्रदेश में रह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए आप लोगों को खाना कितने में मिलता है और कितना खाना कितना टेस्टी मिलता है।